दोस्तो भूले भंडारी आज दिनांग 4 जून 2021 है यह हमारा दूसरा संबाशन है आज की देव वानी, जन्वानी, मंगल वानी हमें अभी यह कहने का हुक्म हुआ है कि मंगल यह बोलो सुनो क्या आपके पास क्या आपके पास कोई हजारो रुपे या लाखो रुपे या करोड़ो रुपे ऐसे पड़े हैं जिनका आपको सूझ ही नहीं रहा कि इनका क्या करें क्या आपके पास किसी के पास कई हजार रुपे लाखो रुपे या करोड़ो रुपे ऐसे पड़े हैं जिनका आपको सूझी नहीं रहा कि इनका क्या करें दूसरे नमबर देखे तो वे इसलिए पड़े हैं और इसलिए आपको नहीं सूझ रहा जैस सुन लिजे दूसरे नमबर तो इनको यहां और ऐसे इनको यहां और ऐसे खुद ही खर्च केजिए किसी को देने के जड़ नहीं इनको यहां और ऐसे खुद ही खर्च केजिए तुरंत जिससे कि आपका और भारत का बचाओ हो सके वर्तमान विपलो में और आने वाली हालातों में दो नमबर देखिए अभी हमने बोला तो ये इसलिए परे हैं इनको यहां खर्च कीजए उनको यहां और ऐसे खुद ही खर्च कीजए किसी को देने के जट नहीं पुरंट ही खर्च कीजए जिससे की आपका और भारत का बचाओ हो सके भाई तीसरे नमबर पर देखिए भाई कहां खर्च करें तो इसको वहां खर्च करें जहां से यह पता लगा यह पता हमको लग रहा है कि भारत की ज़्यादा समस्या आए इसकी वज़े से आई यह उनका कारण यह है उनको वहां खर्च करें भारत के गरीब और अती गरीब पिछडे और अती पिछडे जैसे उनको इस ओर्डर में खर्च करें उनकी सिक्षा स्वास्थे भूख को मिटाने के लिए खर्च करें और तुरंत खर्च करें पर अडिश ओर भंगी, कंजर, आदिवासी, खाना बदोस्त, थर्ड जेंडर, प्रोस्टिटूट्ट्स, हैंडिकेप्ड, और दैन अबर्स्टूण को इन लोगों की भलाई में खर्च किजिये, इन लोगों को अपने पैरों पर खड़े होने के लिए, इनको सम्मान जनक जीवन देने के लिए, इनकी अशिक्षा भूख और मिटाने के लिए, स्वास्थे अच्छा करने के लिए, इन दीजे, इन दीजे, भंगी, कंजर, आदिवासी, खाना बदोस, थर्ड जेंडर, प्रोस्टिटूट्स, हैंडिकेप्ड, उसके बाद और स्टी के अच्छूत लोग, एंड देन अदर्स, भाई क्यों, चार नम्मर देखिए, भाई क्यों कीजिए इनके लिए, तो सुनो, हमारी रिशर्च में आया है, कि भारत की समस्याएं, इस अती समस्याओं के दो कारण हैं, कि ये जो अतीगरी पिछड़े जो परड़लिक लोग हैं, इनकी परड़ूआओं का ही में कारण है कि आज भारत एक विपलो में फसा हुआ है, और ज़्यादा फसेगा, यदि हमने इनके तरफ ध्यान नहीं दिया तो, और एक ज़्यादा कारण ये होता है कि असहाए मूद जीओं को सताना, उसके लिए वेजिटेरिन का बोलते रहते हैं, क्योंकि भारत की समस्चाएं इन्हीं लोगों की वज़े से आ रही हैं, इनकी बद्दुआओं, इनकी चीटकारों की वज़े से आ रही हैं, और जाड़ा भारत डूब जाएगा, यदि हमने इधर ध्यान नहीं दिया तो, और सुनिए, इन्हीं की वज़े से आ रही हैं, और आगे क्या, चार नम्मर देखा, क्योंकि इन्हीं की वज़े से आ रही हैं, चार पॉइंट वन को हमने बताया, चार पॉइंट दू को सुनिए, अभी भारत पर नहीं, ही नहीं, भारत पर ही नहीं, पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया में आफ़तों का पहाड तूटेगा, और उसके कारणिये में दो ही होंगे, एक तो नहीं है, जीवों के लिए मुख जीवों पर अन्याय करना, उनको काट काट कर खाना, और अपने छोटे भाई गरीबों को न्याय नहीं देना, उनका ख्याल नहीं रखना, भारत पर तो समझ्चे जदा ही आएंगी, और ये समझ्चा लगभग इस तरह से आएंगी, भारत पर पहाड़ों, विपत्यों का पहाड़ तूटेगा, यदि अपन लोगों ने ध्यान नहीं दिया, एक तरफ आएंगे ट्रेंगल बताता है कि भूख बीमारी और ग्रैइद से लोग बिलबलाएंगे, दूसरे नमबर बोर्डर फृट्स होंगी, तीसरे नमबर अंगारे बरसाता सूरिये, सूरिये आस्मान से अंगारे बरसाएगा, किसी भी रूप में बरसाए, समूद्र खोलता हुआ पानी की सुनामी लाएगा और धर्ती फटेगी मानोता त्राई त्राई करेगी यह लिख लो इसलिए लोगों जदी आपके पास कोई कई हजार रुपे लाख चा करोर रुपे ऐसे पढ़े हैं जिनका आपको सूजी नहीं रहा कि क्या करें तो समझ लो कि वे इसलिए पड़े हैं इन गरीबों के लिए असायों के लिए अपाहिजों के लिए तुरंथी खर्च कर दो जिससे कि भगवान आपको दूआ दे सके यह लोग दूआ दे सकें वरना भयानकता तो आही रही है हमें भगवान ने बोला हमने आपको बता दिया हमने भी अपना करन किया हमें खुशी है कि हमने आपको ये बोला बाकी आपकी मर्जी है अब चाहो तो आप ये गाना मेरे साथ साथ सुनिए आप चाहो तो हमारे साथ साथ ये हमारी पसंद का गाना सुनी अभी महा कवी प्रदीत महान आत्मा जिनके गीत दिल को छूलेते हैं आप सुनिया मैं नहीं चो कर आता हूं आप सुनिया मैं जुक से सौनी पीर देखी तेकल असना के दसरों से हमने जग की अजब तस्मीर देखी तेकल असना के दसरों से आप सुनिया मैं स्कति प्रिश् sug दोलुकते हैं लुष भूलेते हैं प्रिश् जब कर दसरों से सौना के देखी तेकल झिल पर लस जुदी है पुच्छ जोरु तपूए आमाया पुच्छ जोरु तपूए आमाया तेरा विर समझ में आया हमने देखे रहल एकुतीर देखी एकिल मस्त नावै चतर दोबे हमने ज़ग किया जब चतर दीर देखी यह गीट था महा कभी प्रदीप का महान आत्मा का मैंने तो इनको नहीं देखा लेकिन यह जैसे होंगे इनके सब्दों से इनके गीट से पता चलता है कि कितने विराठ हर्दे के यह स्वामी होंगे और कोई आदमी को कैसा है चाहे उसको मत देखो उसके सब्दों को देख लो कि उसने क्या कहा आज हम इमर्शन के सब्दों को सिर्फ पढ़ते हैं और पता लगता है कि वो एक फरिष्ट थे इसमें मेरे एक याद आ रहा है उदाहरन चलो बड़ा हो जाएगा आज इतने ही जै हिंद जै भारत